हेलो दोस्तों, Atulya ras की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं विवेक बंसल आपके लिए लेकर आया हूं बैंक की ऑनलाइन क्लासेस। तो दोस्तों, हम अकाउंट से रिलेटेड कुछ सिलेबस देख रहे थे, अब भी हम इसमें इंट्रोडक्शन ही पढ़ रहे हैं दोस्तों। तो आज भी इंट्रोडक्शन में कुछ एक शब्दावली का यूज होता है, कुछ एक वर्ड यूज होते हैं, क्या है क्या नहीं है अपने उस पर भी बात करेंगे। कुछ आती है इसकी विशेषताएं, डायरेक्ट पेपर में पूछा जाता है, क्वेश्चन भी आते हैं। मैं लास्ट में एम सी क्यू से रिलेटेड क्वेश्चन भी दूंगा, जैसे इंट्रोडक्शन से रिलेटेड चैप्टर पूरा होगा। अपने एक क्लास लेंगे छोटी सी, जिसके अंदर मैं आपसे जितने भी अपनों ने क्वेश्चन पढ़े हैं या इंट्रोडक्शन से रिलेटेड बातें पढ़ी है, मैं पूछूंगा। जैसा कि क्या कि लेखांकन की शुरुआत हुई, कहां से आया, इंडिया में क्या पद्धति चलती थी, इंडिया में कितने वर्ष पूर्व आया, चीन में कितने वर्ष पूर्व आया, कहां से किस चीज से शुरुआत हुई, जैसे कि इजिप्ट के बेबीलोनियों से शुरुआत हुई थी, कल अपनों ने पढ़ा था, लुकास पेसिलियो के बारे में पढ़ लिया था, अकाउंट्स क्या है क्या नहीं है थोड़ा बहुत पढ़ा था अपनों ने। शुरुआत करते हैं लेखांकन सूचनाओं की गुणात्मक विशेषता। अब जो लेखांकन है, अकाउंट्स है, उन सूचना जो इंफॉर्मेशन है उसकी विशेषता क्या है, गुणात्मक विशेषताएं क्या क्या है, अपने से ये पूछा गया है। सबसे पहला तो ये विश्वसनीय है, जो अकाउंट्स जो खाते बनते हैं वो विश्वसनीय होते हैं लोगों को, या फिर जो जो भी है जो भी इस रिलेटेड इंफॉर्मेशन को यूज करते हैं उनको विश्वास है कि ये इंफॉर्मेशन जो भी बनाई गई है वो सही बनाई गई है। नहीं तो अगर उनको कहीं पर भी किसी भी चीज़ में ऐसा लगता है कि खातों में कोई गड़बड़ है, वो पीछे जाते हैं, उससे रिलेटेड सारी आइटम चेक करते हैं और फिर खातों में आ जाते हैं। तो इसका मतलब क्या है, ये विश्वसनीय है, भरोसेमंद है, विश्वास करने लायक है खाते, ठीक है। फिर आती है अनुरूपता या प्रासंगिकता। होती क्या है, उपयोगकर्ता के अनुसार अनुरूप है, चाहे कोई भी इसको उपयोग कर ले, सभी के अकॉर्डिंग है, उपयोगकर्ता के अनुसार बनाई जाती है। जो भी खाते बनाए जाते हैं, अगर आज कोई भी खाते देखे, मैं देखूंगा तो मुझे भी समझ में आएगा। हाँ, हो सकता है जो अकाउंट से रिलेटेड स्टूडेंट नहीं है, जो इसका यूज नहीं करते, या फिर जिन्होंने आज तक कभी खातों को खोलकर ही नहीं देखा ये होते क्या हैं, इनमें लिखा क्या होता है, उनके लिए थोड़ा सा हो सकता है, पर वो भी इसमें कुछ तो पता लगा पाएंगे कि अपनों ने सेल्स इतनी की है, परचेज इतनी की है, नॉर्मली यही चीजें देखी जाती है। तो वो सभी के अनुरूप है, सभी के प्रासंगिक है।
बोधगम्यता, ये आसानी से समझ आ जाते हैं। खाते इस तरीके से तैयार किए जाते हैं कि वो सभी के समझ में आ जाए, उसको चाहे मालिक देखे चाहे जिसने खाता तैयार किया है वो देखे। इसीलिए लुकास पेसिलियो के द्वारा जो डबल एंट्री सिस्टम दिया गया था उसी में बोधगम्यता या फिर आसानी से समझ आ पाया। पहले टाइम में क्या इंडिया का कोई भी खाता है या फिर किसी की दुकान का कोई खाता है दूसरा बता सकता था क्या? आज भी छोटी दुकानों पर देखोगे, जैसे कि अपने एग्जाम्पल ले रहे थे, रामू काका की दुकान थी, क्या रामू काका की दुकान का खाता मैं जाऊं और पढ़कर बता सकता हूं कि रामू काका ने सुबह से लेकर शाम तक क्या क्या बेचा है? नहीं बता सकता। वो अपनी शॉर्ट लैंग्वेज में लिखते हैं। वो सौ रुपये को कई जगह ऐसा दस लिखकर बिंदी ऐसे करके ऐसे भी कर देते हैं। आपने देखा होगा इसके आगे लिख देते हैं राम श्याम एक्स वाई जेड, किसी का कुछ और नाम भी लिख देते हैं। ठीक है, तो क्या अपने बता सकते हैं क्या? नहीं बता सकते, पर बोधगम्यता ये आसानी से समझ आ जाते हैं। इसका मतलब क्या है, जो लेखे ढंग से बनाते हैं, जो अकाउंट्स ढंग से तैयार करते हैं, वो आसानी से समझ आ जाते हैं। तुलना योग्य होते हैं। लेखे बनाने के बाद अपने तुलना कर सकते हैं, पिछले वर्ष का इस वर्ष के साथ या उससे पिछले वर्ष का, या दो से दो दो या दो से ज़्यादा वर्षों की भी अपने तुलना कर सकते हैं कि इस साल कितना प्रॉफिट हुआ, पिछले साल कितना प्रॉफिट हुआ, उससे पिछले साल कितना प्रॉफिट हुआ, या मंथ वाइज भी तुलना कर सकते हैं। ठीक है, वस्तुनिष्ठता या निष्पक्षता रहती है, इसमें निष्पक्षता रहती है, चाहे कोई भी खाता बना ले, निष्पक्ष ही बनाएगा, ओरिजिनल खाता ही बनाएगा। ये नहीं है कि आज मैं कोई सेल करूं मैं कुछ गलत दिखा दूंगा, कोई दूसरा बना रहा है वो कुछ और दिखा देगा, क्योंकि खाता बनाया जा रहा है, गलत नहीं दिखा सकते आप। जैसा कि आप बैंकों में जाते हो, ठीक है, क्या वो एंट्री गलत कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ठीक है, इसके बाद सामान्य स्वीकृत सिद्धांतों के अनुसार बनता है, सभी के लिए एक जैसे नियम हैं, उन्हीं के अनुसार खाते बनते हैं। ये नहीं है कि रामू काका किसी और तरीके से खाता बनाए और कोई और दुकान वाला है वो कुछ और तरीके से बनाए, नहीं, सभी जने एक ही तरीके से खाता बनाते हैं। तो ये कुछ इसकी विशेषताएं थी। आपसे पूछा जाएगा क्या इनमें से लेखांकन की विशेषता नहीं है, आपको कोई चार विशेषता दे देगा, इनमें से कोई पांचवी अलग दे देगा कि लेखांकन खेल में यूज आता है, क्या आता है क्या? नहीं आता। ठीक है, तो इसीलिए कुछ भी अलग लाइन दे देगा। तो ये इसकी कुछ विशेषताएं हैं। इसके बाद आती है लेखांकन की शब्दावली। जैसा कि कई स्टूडेंट्स ने कहा सर आप ठीक है कैपिटल बोल देते हो, कई बार पूंजी बोल देते हो, तो इसका थोड़ा सा हमें बता दीजिए कि आप जो बोलते हो, जो हिंदी मीडियम से कैंडिडेट हैं और इंग्लिश मीडियम से कैंडिडेट हैं, उनके लिए थोड़ा सा ये चीज़ अलग रहती है, ठीक है। तो उनके लिए भी और हिंदी मीडियम वालों के लिए भी, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी, दोनों को समझ में आ जाए तो इसके लिए मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, कुछ शब्द लिखे हैं, आगे जाकर इन्हीं का यूज आएगा, तो आप इनको अपने माइंड में बिठा लेना कि अपने क्या क्या वर्ड यूज कर सकते हैं। क्रय, क्रय का मतलब होता है परचेज, विक्रय, विक्रय का मतलब होता है सेल्स। फिर आता है क्रय वापसी, क्रय की उसकी वापसी कर दी, परचेज रिटर्न। रामू काका से कोई सामान खरीद कर लाया, उसके घर पर पसंद नहीं आया, रामू काका को वापस दिया है, वो परचेज रिटर्न है। सेल्स रिटर्न, विक्रय वापसी, इसको क्या बोला जाता है? S R. Purchase return को क्या बोला जाता है? P R. फिर आती है कैपिटल, पूंजी। फिर ड्रॉइंग्स, आहरण। आहरण क्या है? रामू काका की दुकान है, रामू काका खुद ही घर पर कुछ सामान ले जाते हैं, तो वो होती है ड्रॉइंग्स। फिर आती है संपत्ति, एसेट्स। होती क्या है संपत्ति? कैपिटल प्लस लाइबिलिटी मिलाकर संपत्ति बनती है दोस्तों। कैपिटल प्लस लाइबिलिटी दोनों को अपने ऐड कर देंगे तो अपने पास क्या आ जाती है? संपत्ति आ जाती है। तो दोस्तों अभी अपने बात करेंगे इसके बाद कैपिटल होती क्या है, कितने टाइप की कैपिटल होती है। और अगर दोस्तों वीडियो समझ में आ रही है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और जो भी आपके साथ जो भी नया कैंडिडेट आया है, पहले तो वो वो जल्दी से बेल आइकन दबा लीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों जो भी आपके साथ वाले कैंडिडेट हैं उनको बोलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जिनको नहीं पता कि राजस्थान को-ऑपरेटिव बैंक में अकाउंट्स कहाँ से करें, कैंडिडेट अभी तक उलझे पड़े हैं कि सर हमें पता ही नहीं चल रहा कहाँ से कितना सिलेबस करें, कौन सी बुक पढ़ें, किसी बुक में प्रॉपर सिलेबस नहीं है। तो कैंडिडेट की ये कंफ्यूजन दूर करते हुए मैं लेकर आया हूँ आपके लिए अकाउंट्स का सिलेबस, और इसमें कह रहा हूँ कि मैं पूरा सिलेबस करवाऊंगा आपको, बस आप पेशेंस के साथ जुड़े रहिए। तो दोस्तों अपने बात कर रहे थे एसेट्स के बारे में। एसेट्स क्या होती है, अपनों ने बात की थी क्या क्या होती है assets. Capital plus liability assets होती है। अपने ये बात कर रहे थे एसेट्स क्या होती है, संपत्तियां क्या होती है। तो अपने बात करते हैं संपत्तियों के अंदर भी कई रूप आ जाते हैं, कई प्रकार आ जाते हैं। जैसा कि पेपर में आता है इंटेंजिबल है, क्या इंटेंजिबल एसेट्स का रूप है क्या? है, जरूर है, अपने को पता होना चाहिए। या इनमें से कोई कौन सी एसेट्स नहीं है। कई चीज दे देता है, ट्रेडमार्क पूछ लेता है, ट्रेडमार्क है, ये भी एसेट्स है अपनी। कॉपीराइट है, ये भी एसेट्स है। ये जब अपने डिटेल में बात करेंगे तब आपको पूरा बता दूंगा, अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है नॉर्मली, तो इसके बाद जब भी चैप्टर शुरू करेंगे अपने तो आपको पता लगने लग जाएगा कि यहाँ पर अपनों ने कभी ये बात कर कर आए थे।
तो आपको इन्हीं चीजों को ध्यान रखते हुए अपने क्लास स्टार्ट की है दोस्तों। एसेट्स क्या होती है, ठीक है, पहला आ जाता है स्थायी संपत्ति। स्थायी संपत्ति क्या होती है? फिक्स्ड एसेट्स, मतलब जो अपने पास फिक्स रहती है। फिक्स का मतलब भूमि है, क्या कभी कम होती है, क्या कभी बढ़ती है? क्या नहीं बढ़ती, जब तक अपने नहीं बढ़ाते या जब तक अपने बेचते नहीं तब तक कम नहीं होती। स्टूडेंट कह रहा होगा सर तो गप मार रहे हैं, नहीं मार रहे कि भूमि कम नहीं होती, यार मैं तो काल ही बेची, बेचने से तो कम होगी, क्या पड़ी पड़ी घट जाती है क्या? वो नहीं बस घटती। भवन ये भी नहीं कम होता, पड़ा पड़ा एक दिन में खत्म नहीं हो सकता दोस्तों, ठीक है। इसमें और भी एग्जाम्पल ले सकते हो, जैसा फर्नीचर हो गया, या आपने कोई भी व्हीकल लिया है वो हो सकता है। हाँ, टाइम के साथ साथ तो भूमि को छोड़ते हुए, जैसा कि कोई बिल्डिंग है, कोई फर्नीचर है, कोई कार है, कोई व्हीकल लिया है, जो भी, वो टाइम के साथ तो कम हो सकता है, पर वो एक फिक्स्ड एसेट्स है अपने पास। चालू संपत्ति, करंट एसेट्स। करंट एसेट्स कौन सी होती है? जिनको हम जल्दी से जल्दी नगद में चेंज कर सके, जरूरत होने पर अपने नगद में चेंज हो सके, जैसा कि स्टॉक्स हो गए, या फिर जो एक साल के अंदर वो अपने पास कैश में चेंज हो जाए, नगद में। नगद क्या होता है? कैश होता है, चेंज हो जाए, उसको अपने करंट एसेट्स बोलते हैं, चालू संपत्तियां बोलते हैं। इसमें देनदार भी आ जाते हैं, जो बिल्स होते हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट या जो भी बिल्स प्राप्त होते हैं जिनको अपने बाद में जाकर चेंज करवाते हैं। तो जब फिर आती है अदृश्य संपत्ति, इनटेंजिबल एसेट्स, जैसा कि गुडविल, ट्रेडमार्क, इसमें आप कॉपीराइट भी ले सकते हो, कॉपीराइट का साइन बनाया है मैंने, ठीक है, ये भी इसके अंदर इनटेंजिबल एसेट्स में आती है। अब गुडविल क्या होती है? आपने कईयों ने सुना होगा कि आज अंबानी जी ने नाम बना रखा है, ठीक है, या फिर जो भी बड़ी कंपनियां हैं उन्होंने अपना नाम बना रखा है, नाम बना रखा है तो उनकी कुछ मार्केट में गुडविल तो हो चुकी है। अगर आज उनके नाम से कोई भी अदर कैंडिडेट, मान लीजिए रिलायंस को कोई भी खरीद ले, रिलायंस कंपनी को कोई भी खरीद ले, आज अंबानी जी की है, कोई भी खरीद ले, क्या रिलायंस की गुडविल है? मार्केट में बहुत गुडविल है, आराम से बिक सकती है। तो जितने की कंपनी है उससे ज्यादा में बिकेगी वो। आज कंपनी सिर्फ मान लीजिए एक बार कि किसी की दुकान है वो दस लाख रुपए की है, दस लाख रुपए का ही उसके अंदर मटेरियल है, पर उसने बेची बीस लाख रुपए की है। ऐसा क्यों? अगर वही आदमी अगर कोई बाजार में जाकर उतना सामान लेकर दूसरी दुकान भी तो खोल सकता था, दस लाख रुपए लगते, अब वो बीस लाख रुपए भर रहा है, क्यों भर रहा है? वो इसीलिए क्योंकि उस दुकान का नाम भी ले रहा है वो साथ में, या जगह भी ले रहा है उसकी, तो इसीलिए वो गुडविल कहलाती है। गुडविल टाइम के साथ ही बनती है, ठीक है, और भरोसा जो होता है उसके साथ बनती है। आज अपने शूज लाने जाते हैं एडिडास, रिबोक, इनका भरोसा है तो इनकी गुडविल है, ठीक है। कोई फर्जी कंपनी आ जाती है, क्या आप हर एक कैंडिडेट उसके पास चला जाता है? नहीं जाता, क्योंकि उसके पास ट्रेडमार्क नहीं है, उसके पास नाम नहीं है कंपनी का, ठीक है। हाँ, टाइम के मुताबिक क्या पता चल पड़े वो, पर अभी आते ही मार्केट में वो इतना सामान नहीं बेच सकती, तो इसीलिए वो गुडविल है जो उसको सामान बेचने में हेल्प कर सकती है। फिर आती है काल्पनिक संपत्ति, फिक्स्ड एसेट्स, जो मात्र एक कल्पना है, अपनी कल्पना है कि हमारे पास ये एसेट्स है। फिर आती है अपने पास क्षय संपत्ति, खनिज और तेल, ये अलग अलग है, खनिज और तेल। क्षय का मतलब जो टाइम के साथ कम होती जाती है, कम होना मतलब क्या है, खनिज है तेल है, आपका जैसे जैसे समय बीतता जाता है, खनिज है तेल है, कोई एक टाइम ऐसा भी आता है जब ये एकदम जीरो लेवल पर हो जाते हैं। तो ये अपने पास छह संपत्तियों में आते हैं, चाहे साल भर में कुछ भी कम हो, ये होते बहुत जल्दी कम हैं, तो ये खनिज और तेल हैं। फिर आती है अपने पास तरल संपत्ति। तरल संपत्ति भी करंट एसेट्स के रूप में ही होती है। करंट एसेट्स और तरल संपत्ति एक जैसा सा रूप माना जाता है, पर दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। तरल संपत्ति को भी अपने कैश में चेंज कर सकते हैं, जैसा कि बैंक ड्राफ्ट हुआ, अपने बैंक में गए, लगाया ड्राफ्ट, अपने पास कैश आ गया, ठीक है। तो ये भी तरल संपत्ति है जिसको अपने जल्दी से जल्दी कैश में चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। धन्यवाद।